हेलो फ्रेंड्स, अगर आप सुबह की जल्दबाजी में कुछ ऐसा नाश्ता बनाने की और खाने की सोच रहे हैं जो कि हल्का फुल्का हो, हेल्दी हो, टेस्टी हो, ऑयल फ्री हो, बच्चों को टिफ़िन में दे सकें, ब्रेकफास्ट में इंजॉय कर सकें, नाश्ता बन जाए घर के सामानों से और बनाना इतना आसान हो कि नाश्ता बन के तैयार हो सिर्फ पाँच मिनट में, तो ये नाश्ते की रेसिपी आपके लिए बिल्कुल परफेक्ट है। तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा। और हाँ, नाश्ते की रेसिपी ज़रा भी पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिया है आधा कप जाड़ा वाला पोहा, जिससे हम रेगुलर पोहा बनाते हैं। तो बस पोहे को दो से तीन ग्लास पानी में अच्छी तरह से धो लेंगे। तो ये लीजिए, पोहे को मैंने धो लिया है। अब हम क्या करेंगे, स्टेनर में ही पोहे को पानी में अच्छी तरह से डूबा रहने देंगे सिर्फ पाँच मिनट के लिए, ताकि पोहा अच्छे से फूल जाए। तो यहाँ पे पाँच मिनट हो गए हैं, पोहा अच्छे से फूल गया है। तो अब यहाँ पे हम लेंगे बड़ा वाला मिक्सर जार और पोहे को ऐड करेंगे। पोहे के साथ ही हम ऐड करेंगे आधा कप बारीक वाली सूजी। तो अगर बारीक वाली सूजी है आपके पास तो काफ़ी अच्छा है, नहीं है तो आप बड़ी सूजी ले सकते हैं, क्योंकि सभी चीज़ों को यहाँ पे हम ग्राइंड ही करेंगे। अब नाश्ते को सुपर टेस्टी बनाने के लिए हम ऐड करेंगे वन फोर्थ कप दही। दही अवेलेबल नहीं है तो आप एक चम्मच नींबू का जूस ऐड कर सकते हैं। अब यहाँ पे हम ऐड करेंगे चार चम्मच बेसन। नाश्ते को बहुत ही टेस्टी बेसन बना देता है, बहुत ही इन्हेंस होकर नाश्ता खाने में टेस्टी लगता है, ज़रूर ऐड कीजिएगा। अब इसी के साथ हम ऐड करेंगे नाश्ते को चटपटा बनाने के लिए दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च। मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कीजिएगा। आधा चम्मच बारीक कटी हुई अदरक, अगर आप लहसुन खाते हैं तो लहसुन ऐड कर लीजिएगा दो तीन पीस, यहाँ पे मैंने नहीं ऐड किया है। अब यहाँ पे मैंने लिया है वन फोर्थ कप पानी, तो दो से तीन चम्मच पानी यहाँ पे मैंने ऐड कर दिया है। बाद में हम क्या करेंगे, थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करते हुए पेस्ट को यहाँ पे थिक पेस्ट बना के तैयार करेंगे। ध्यान दीजिएगा, एक ही साथ पानी नहीं ऐड करना है। तो यहाँ पे टोटल पानी हमने पेस्ट बनाने में आधा कप अभी तक ऐड किया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बिल्कुल गाढ़ा सा पेस्ट बन के हमारा स्मूथ सा तैयार है। तो अब हम क्या करेंगे, पेस्ट को बाउल में ट्रांसफ़र करेंगे। अब जो जार में पेस्ट लगा हुआ है ना थोड़ा बहुत, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक से दो चम्मच पानी ऐड करेंगे। बस इतना पानी ऐड करना है कि जो पेस्ट लगा हुआ है अच्छे से यहाँ पे जार से निकल जाए। तो ये लीजिए, यहाँ पे जार को हमने अच्छी तरह से क्लीन कर लिया है। तो एक बार हम क्या करेंगे, पेस्ट को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद हम पेस्ट को रखेंगे ढक के रेस्ट के लिए 10 मिनट के लिए, क्योंकि हमने सूजी ऐड की है ना, तो सूजी को रेस्ट में रखना बहुत ज़रूरी है। इससे क्या होगा कि सूजी अच्छी तरह से फूल जाएगी और बहुत ही अच्छी तरह से सूजी सेट हो जाती है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 10 मिनट हो गए हैं, हमारा पेस्ट जो है अच्छे से सेट हो गया है। तो हम क्या करेंगे, एक बार इस तरह कुछ सेकंडों के लिए पेस्ट को फेंट लेंगे, क्योंकि जो मैं आज नाश्ता बना रही हूँ ना, तो इसमें ना तो मैं इनो मिलाऊंगी, ना सोडा, ना बेकिंग पाउडर। तो फेंटना बहुत ज़रूरी है। इससे क्या होगा कि नाश्ता हमारा फ्लफी और स्पंजी बनेगा।
तो ये लीजिए, यहाँ पे मैंने पेस्ट को अच्छी तरह से फेंट लिया है। तो अब नाश्ते को हेल्दी बनाने के लिए वेजिटेबल ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने ऐड किया है दो चम्मच ग्रेट की हुई गाजर, दो चम्मच बारीक कटी हुई शिमला मिर्च, दो चम्मच बारीक कटी हुई प्याज, दो चम्मच बारीक कटे हुए टमाटर, दो चम्मच उबले हुए कॉर्न, दो चम्मच बारीक कटे हुए पत्ता गोभी। अब यहाँ पे चटपटा फ्लेवर देने के लिए मसाले ऐड करेंगे। तो आधी छोटी चम्मच हमने चिल्ली फ्लेक्स ऐड किया था तो वो क्लिप कट गई है। अब बाद में मैंने ऐड किया है एक तिहाई छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, आधा चम्मच यहाँ पे मैंने ऐड किया है जीरा और तीन से चार चम्मच धनिया पत्ती। अब आप चाहें तो नाश्ते को अगर ज़्यादा चटपटा बनाना चाहते हैं तो आप अपने हिसाब से यहाँ पे मसाले ऐड कर सकते हैं। वेजिटेबल में जो भी वेजिटेबल आपके पास अवेलेबल हो, आपको जो पसंद हो ऐड कीजिए, जो नहीं पसंद है वेजिटेबल उनको आप स्किप कर सकते हैं, या तो आप इस नाश्ते को प्याज और टमाटर से भी बना सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आप बहुत सारी वेजिटेबल ऐड कीजिए तभी ये नाश्ता बनेगा। प्याज टमाटर से भी खाने में बहुत अच्छा लगता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो हमारा बैटर है, यहाँ पे गिरा रही हूँ तो बैटर रुक रुक के गिर रहा है, बस इसी तरह का होना चाहिए। तो टोटल पानी यहाँ पे मैंने आठ से दस चम्मच ऐड किया है टोटल पानी जो है। तो चलिए यहाँ पे हमारा बैटर बनके तैयार है, चलते हैं गैस की ओर। तो गैस में मैंने रखा है छोटा सा तड़का पैन, आप चाहें तो बड़े पैन में भी बना सकते हैं। थोड़ा सा तेल लगाएँगे, तेल आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा लगा सकते हैं। तो अब यहाँ पे बैटर ऐड करेंगे, एक से डेढ़ चम्मच अच्छी तरह से सेट करेंगे। गैस की फ्लेम लो टू मीडियम रखेंगे और ढक के जब तक पकने देंगे जब तक कि ऊपर की लेयर ड्राई ना हो जाए। जैसे ऊपर की लेयर ड्राई हो जाएगी तो इस तरह तेल अप्लाई कर देंगे और इस तरह चम्मच से नाश्ते को पलट देंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कितना प्यारा कलर आ गया है। तो एक साइड में पकने में नाश्ते को चार से पाँच मिनट लग जाते हैं। तो बस सेम प्रोसेस से दोनों साइड इसी तरह पकने देंगे, अलट पलट के बढ़िया सा गोल्डन कलर आ जाए तो दो से तीन बार अलट पलट के बढ़िया सा इसको सेक लेंगे। अब अगर आपको चम्मच से पलटने में दिक्कत आ रही है तो चलिए हम आपको एक ईजी और तरीका बताते हैं। तो यहाँ पे आप लीजिए कोई प्लेट या ढक्कन जिसको पकड़ने के लिए बैक साइड आपको कुछ तो होना चाहिए इस तरह। तो इस तरह हम ढक देंगे पैन में और पैन को इस तरह पलटते हुए नाश्ते को पलट लेंगे और बाद में इस तरह पैन में हम वापस सेट कर देंगे। तो बहुत इजी तरीका है, आपके बहुत काम आएगा। अगर चम्मच से पलट पा रहे हैं तो कोई दिक्कत की बात ही नहीं। तो बस अलटते हुए पलटते हुए यहाँ पे हमने नाश्ते को सेंक लिया अच्छी तरह से। तो सेम प्रोसेस से सभी नाश्ते को बना के तैयार करेंगे। तो ये लीजिए सुपर टेस्टी सुपर हेल्दी नाश्ते बन के तैयार हैं। यकीन मानिए बड़े और बच्चों को सभी को पसंद आएँगे। तो बच्चों को आप दे सकते हैं टमाटो केचप के साथ, आप इन्हें इंजॉय कर सकते हैं ग्रीन चटनी के साथ। नाश्ते को आप देख सकते हैं कि बिना इनो, बिना बेकिंग पाउडर, बिना सोडा के भी कितने फ्लफी और स्पंजी बने हैं। तो एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। रेसिपी ज़रा भी पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मिलती हूँ नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय।